नमस्कार आदाब, मैं SHAMSHER Ali, founder of Vivo chemistry YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे साबुन और अपमार्जक के अंतर के बारे में। तो चलिए कॉपी और पेन निकालिए, स्टार्ट करते हैं। जब भी आपसे साबुन और अपमार्जक में अंतर पूछा जाता है तो सवाल इस तरीके का होता है कि साबुन और अपमार्जक में अंतर स्पष्ट करें या write down the difference between soap and detergent. तो कॉपी और पेन निकालिए, स्टार्ट करिए। सबसे पहले अपने कॉपी के हेडलाइन में लिखिएगा कि साबुन और अपमार्जक में निम्नलिखित अंतर है, और फिर दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिएगा, फिर साबुन और अपमार्जक लिखिएगा और फिर शुरू कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं। साबुन में सबसे फर्स्ट पॉइंट ये है कि साबुन लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक एसिड या fatty acid, fatty acid carboxylic acid ही होते हैं, तो फैटी एसिड के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। मतलब सोडियम और या पोटेशियम लवण जो होते हैं ये साबुन होते हैं। जैसे सोडियम स्टीयरेट, जिसका रासायनिक सूत्र सी सत्रह एच पैंतीस C double O N A होता है। एन ए ये पॉजिटिव पार्ट होता है, ओ नेगेटिव पार्ट होता है। आगे देखिए, अपमार्जक में पहला पॉइंट क्या कहता है? कहता है कि अपमार्जक लंबी श्रृंखला वाले यानी लॉन्ग चैन वाले, लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक एसिड या फैटी एसिड के सल्फेट या सल्फोनेट लवण होते हैं। सल्फेट यानी S O four two minus radical या सल्फोनेट रेडिकल होते हैं। तो इसका एक एग्जांपल हमने लिखा है जिसको कहते हैं सोडियम लॉरेल सल्फेट। ये सोडियम लॉरेल सल्फेट जो ज्यादा मात्रा में, आ, ऐसा ही एक डिटर्जेंट है जो ज्यादा मात्रा में झाग उत्पन्न करता है। दूसरा पॉइंट कहता है कि साबुन कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न नहीं करता है। देखिए, साबुन कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न नहीं करता है, अर्थात साबुन कठोर जल में धुलाई क्रिया यानी सफाई क्रिया नहीं करते हैं। वहीं अपमार्जक कठोर जल के साथ भी झाग उत्पन्न करते हैं, अर्थात अपमार्जक कठोर जल में भी धुलाई क्रिया अच्छी तरीके से करते हैं। अब देखिए, तीसरा पॉइंट कहता है कि साबुन बायोडिग्रेडेबल यानी जैव निम्नीकरणीय होते हैं। तो साबुन जो हम लोग हाथ वगैरह धुल के धुल के या नहा के जैसे ही साबुन पानी के साथ मिक्स होकर नाली में बहता है तो वो धीरे धीरे जैव निम्नीकरणीय हो जाता है, मतलब सड़ गल जाता है और ज्यादा पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाता है। वहीं अपमार्जक बायोडिग्रेडेबल नहीं होते हैं, मतलब ये पानी में जब जाते हैं, नाली में जाते हैं तो ये कई प्रकार के और प्रदूषण उत्पन्न करते हैं, तालाबों में जाते हैं और प्रदूषण उत्पन्न करते हैं, नदियों में जाते हैं और प्रदूषण उत्पन्न करते हैं। इसलिए ये सड़ते गलते, इसलिए कि ये सड़, सड़ते गलते नहीं हैं। चौथा पॉइंट है कि साबुन की सफाई क्रिया डिटर्जेंट से बेहतर होती है, सॉरी कमजोर होती है। यानी साबुन और डिटर्जेंट दोनों तरफ अगर धुलाई क्रिया की जाए, मतलब कपड़े को धुला जाए, तो साबुन से बेहतर, साबुन से बेहतर आप सफाई क्रिया नहीं कर सकते हैं। अमूमन सी बात है, हम लोगों को भी अगर कपड़ा धुलना होता है तो हम लोग डिटर्जेंट यानी सर्फ यानी अपमार्जक का ही इस्तेमाल करते हैं, साबुन का ज्यादातर इस्तेमाल नहीं करते हैं।
तो ये सफाई क्रिया बेहतर नहीं करता है, यानी कि कमजोर होती है इसकी क्रिया। और अपमार्जक की सफाई क्रिया साबुन से बेहतर होती है, इसीलिए हम अपने कपड़े किससे धुलते हैं? अपमार्जक यानी डिटर्जेंट से धुलते हैं। नेक्स्ट है, साबुन प्राकृतिक सामग्री या स्रोत से बनाए जाते हैं। देखिए, ये जो फैटी एसिड या कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं, ये लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड, ये पेड़ पौधों से प्राप्त किए जाते हैं, इसलिए ये प्राकृतिक सामग्री से बनाए जाते हैं। क्या? साबुन। जबकि वहीं अपमार्जक जो होते हैं ये सिंथेटिकली, जैसे लॉरेल सल्फेट हमने बना दिया है ना, तो वो सबके सब सिंथेटिकली इंसानों के द्वारा मैनमेड होते हैं, बनाए गए होते हैं, इंसानों के द्वारा बनाए गए होते हैं और उन्हीं चीजों से बनाए जाते हैं। तो ये आपका पांच नंबर का सवाल साबुन और अपमार्जक में अंतर कंप्लीट हुआ, जिसमें छोटे-छोटे पॉइंट हमने लिखा और टोटल अगर आप ऐसे लिखते हैं तो पांच नंबर अमूमन आपको देंगे ही देंगे एग्जामिनर। तो चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर हमको बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। क्यों? क्योंकि Bihar board, UP board, Jharkhand, MP board, जितने हिंदी मीडियम के या इंग्लिश मीडियम के बोर्ड होते हैं उनमें ये पांच नंबर का सवाल पूछा जाता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।